दोस्तों होंडा के तरफ से अपडेट होके आ चुकी है उनकी वान अफ दा मोस्ट फेमास बाइक जो की है शाइन 125 अब दोस्तों 2023 में खरे होके क्या इसमें सिर्फ आपको E20 वाला अपडेटी देखने को मिलता है या फिर कुछ और भी जो है यहां पर हमें खास चीज़ E20 एंजिन आ रहा है अब इसके साथ साथ जो है बहुत पहले ही SP 125 का भी E20 अपडेट आ चुका है सिर्फ दोस्तों अभी बाकी ता शाइन 125 की जो की अभी होके आ चुकी है वैसे दोस्तों मैं आपको बता दू कि अगर SP 125 और अगर शाइन 100 के बारे में आपको डीटेल में जानना है 2023 में उसमें क्या-का जो है आमें देखने को मिल जाती है उसके बारे में हमने डीटेल में वीडियो किया हुआ है आई बटन में लिंक का रहा होगा आप वहां पर जाके देख सकते हैं नो जाम बैक टूदा टॉपिक यहां पर हमें शाइन 125 में दोस्तों मोटा-मो अपडेट होके आ चुकी है इंजिन की अगर दोस्तों प्रॉपरली बात करूं तो यहां पर हमें 125 CC का एक सिंगल सिंडर एर कूल इंजिन देखने को मिल जाता है जो कि दोस्तों एक E20 इंजिन है ओविसली यह अपडेट होके आई है मतलब कि इसमें आपको OB2 सेंसर देखन 1500 rpm जो कि ठीक ठाक है 125 CC की बाइक के हिसाब से और साथी दोस्तों 11 Nm की यहां पर आपको पिक टॉर्क भी देदेगी at 6000 rpm और दोस्तों यहां पर पहले से हमें 5-speed gearbox देखने को मिलती है यहां पर अभी भी जो है यहां पर 5-speed gearbox ही हमें देखने को मिल जाएगी बागे दोस्तों भी हमें बल भी देखने को मिलती है वैसे दोस्तों जो इंडिकेटर की ऊपर वाला पार्ट है वहां पर हमें transparent glass देखने को मिल जाती है वह वैसे glass नहीं है दोस्तों वह फाइबर का एक जो है material यहां पर दिया जाता है मतलब की पूरी तरीके से यहां पर बाइक में कहीं पर आता है दोस्तों decent blue metallic तीसे नंबर पर आ जाती है दोस्तों rebel red metallic और चौती नंबर पर आ जाती है matte axis grey और एकदम 5 नंबर पर आता है कुछ grey metallic कुछ भी है दोस्तों छोड़िये उसको color option जो है दोस्तों वह स्क्रीन पर शोड़ा हुआ होगा वहां पर आप देख सकते हैं और इ इंजिन से आपको वहीं देखने को मिल जाएगी पुरानी की पुरानी जो इंजिन आपको देती थी उतना ही 65 kmpl के आसपास यहां पर आपको मिल जाएगी और ब्रेकिंग की बात करो तो यहां पर दोस्तों हमें दो वेरियंट देखने को मिलती है इस बाइक में एक डिस्क बाला वेरियंट और दूसरा है ड्राम बाला वेरियंट जो ड्राम बाला वेरियंट आता है उसका दोनों ही तरह में 130 mm का यहां पर देखने को मिल जाती है और जो डिस्क वेरियंट आते है उसका सिर्फ फ्रंट में जो है हमें 240 mm की यहां पर डिस्क साइज देखने को मिल ज जाता है जो कि लगबग हमें हॉंडा की अभी की हर बाइक में देखने को मिलती है तो यह भी काफी एक अच्छी बात हो जाती है अगर फाइनली प्राइजिंग की बात करूँ तो प्राइजिंग में ऑविसलि दोस्तों यहां पर दोनों वेडियन्स में वरोत्री देखने को म मिल जाती है ड्रम वेरियंट का भी प्राइज रखा गया है 79,800 रुपीज यह एक शोरूम प्राइज है और दोस्तों जो डिस्क वेरियंट आता है उसका है 83,800 रुपीज बागी दोस्तों आपको बता दू कि यह जो बाइक है यह हीरो की स्प्लेंडर हॉंडा की खुद की TSP 125 और बजाज की CT 125 को टकर देने वाली है और यह जो बाइक है यह अपनी नजदी की शोरूम में जब आ जाएगा दोस्तों तो मैं जो है इसके ऊपर एक फुल डिटेल वीडियो आपके लिए ला दूँगा तो उसलिए जो है चैनल को सब्सक्राइब करना मेंड़ेरी है त दोस्तों सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट और शेर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ तो इसी नोट पर मैं वीडियो को करता हूँ मैं मिलता आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए कीप लविंग कीप सपोर्टिंग तिल देन साइनिंग ओफ आप मैं बखूर्टिंग लेख वीडियो एंग गली तक के लि factक लिएक आपिर MY वाद剌 Canvas